इस वक्त देश कुरोना महामारी के मकड़ जाल में फसा है इससे निजात पाने को देश-प्रदेश की सरकारें हर जतना आजमा कर फिक्रमन हैं वहीं तमाम ऐसे लोग भी हैं जो संकट की इस खड़ी में लागडाउन को ताक फर रख कर मुनाफ़ा खोरी घड़ तुली कर जान रहे कि महामारी के दोर में सियम योगी गुटका मसाला वैन कर चुके हैं अब तो सरे राह ठोकने पर भी जुर्माना का एलान हो चुका है जबकि ठोकने की जड़ गुटका बिक्री पर कोई रोग तो प्रभावी नहीं लग रहा है जिला और कस्वा पर गौर करें तो उजहानी की पंजावी कॉलोनी में गुटका खरीदारों की मंडी लगती है इस इलाके में रह रहे स्ताकिस्टों के घरों के सामने का वीडियो वायरल हो रहा है उजहानी में गुटका बिक्री पर रोग तथा लॉकडाउन का असर ना दिखने पर जब उजहानी पुलिस के जामबाजों ने आज सुबह पंजाबी कॉलोनी के इन थोग विक्रेताओं के घरों के आसपास लठ फटकारे जिसकी जद में सिर्फ फुटकर खरीदार ही आए जबकि विक्रेता अपने घर वा गोदाम में सेफ रहे गुटका के जरूरत मंदों की माने तो पाबंदी सामोवा दुकानों में स्टाक खत्म होने का नाम क्यों नहीं ले रहा है बदायू से कुलदीप सक्सेना की रिपोर्ट